छात्रों, आज का video है कक्षा दस से और कक्षा दस से है गणित से, वो भी NCERT गणित से, और प्रश्नावली है दो दशमलव दो। और इस video में हम आपको सारे प्रश्न का हल करके बताएंगे। आप लोग video को स्किप मत कीजिएगा, video को लास्ट तक देखिएगा। पहला प्रश्न आप देख ही रहे हैं, निम्न द्विघात बहुपदों के शून्यक ज्ञात कीजिए और शून्यकों तथा गुणांकों के बीच के संबंध की सत्यता की जांच कीजिए। पहले इसका हमें शून्यक मालूम करना है, अर्थात अल्फा और बीटा, फिर उसके संबंध अर्थात अल्फा प्लस बीटा जो होता है माइनस बी बाई ए और alpha into beta C by A, तो उसके बीच जो है संबंध सत्यापित करना है। ठीक है, आप पहले इसे समझें, आखिर द्विघात बहुपद में शून्यकों का योग क्या होता है, शून्यकों का गुणनफल क्या होता है। यहाँ पर समझिए, द्विघात बहुपद में द्विघात बहुपद यहाँ लिख देते, ठीक है। जैसे देखिए a x square plus b x plus c, ये द्विघात बहुपद है, ठीक है। तो इसमें शून्यकों का योग क्या होता है, अर्थात अल्फा प्लस बीटा बराबर होता है minus b by a, minus b by a, और अल्फा इंटू बीटा यानी शून्यकों का गुणनफल वो होता है c by a, c by a. इसे आप समझ लें, ठीक है। क्योंकि आगे हम जो इसके संबंध को जो सत्यता की जांच करेंगे, संबंध की सत्यता की जांच, तो इसकी आवश्यकता पड़ेगी। तो यहाँ फर्स्ट प्रश्न देख रहे हैं हम, फर्स्ट प्रश्न है इसका पहला का पहला वो है x square minus two x minus eight. तो सबसे पहले हम इसका शून्यक निकालेंगे। क्या निकालेंगे? शून्यक। तो शून्यक निकालने के लिए करते क्या है, प्रथम पद और अंतिम पद का गुणा करते हैं, अर्थात इसका गुणनखंड मालूम करते हैं। आपको गुणनखंड करना आता होगा, इसका इसका गुणा करना है, प्रथम पद और अंतिम पद का गुणा करना है। जैसे एक्स स्क्वायर और गुणे करना है आपको माइनस एट, ठीक है, तो क्या होगा माइनस एट एक्स स्क्वायर। अब क्या होता है, इसको इस तरह से तोड़ना है कि गुना करने पर यही आए, लेकिन जोड़े या घटाए तो बीच वाला पद माइनस टू एक्स आए। तो हम क्या करते हैं, देखिए माइनस टू है तो चार दूना आठ और चार दो का अंतर दो, तो हम एक चार लेते हैं और एक लेते हैं दो, और देखिए यहाँ पे माइनस है तो हम चार को माइनस करते हैं और दो को प्लस, और दोनों के साथ एक्स लगा देते हैं। देखिए माइनस चार एक्स में से दो एक्स जब जाएगा तो माइनस में बच जाएगा टू एक्स, और दोनों का गुना कीजिएगा तो पहले तो माइनस आ जाएगा, माइनस आ जाएगा, चार दूना आठ आ जाएगा अंक में, और एक्स गुने एक्स एक्स स्क्वायर आ जाएगा, यानी इससे मिल जाएगा। तो हम क्या करेंगे, बीच वाला पद जो है इसको हटाएंगे और यहाँ डालेंगे माइनस चार एक्स प्लस टू एक्स, ठीक है। यहाँ लिखिए, पहले ये लिखिए, यहाँ पे लिखिए x square minus two x minus eight बराबर जीरो, या एक्स स्क्वायर हटाइए, इसको हटाइए, यहाँ पे डालिए minus four x plus two x minus eight equal to zero, या इस दोनों में कॉमन लीजिए, इस दोनों में, इस दोनों में, देखिए दोनों में कॉमन क्या है, अंक तो नहीं है लेकिन एक्स है, यहाँ एक्स स्क्वायर है, यहाँ एक्स है, तो एक्स है, एक्स कॉमन ले लीजिए, तो बचा एक्स, यहाँ स्क्वायर था इसलिए एक्स बचा, और यहाँ क्या बचा माइनस फोर। इसमें देखिए इसमें एक्स कॉमन नहीं है, अंक है दो, तो प्लस में दो लीजिए, प्लस दो, और बचा क्या एक्स और दो चौके आठ यानी माइनस चार बराबर जीरो। अब दोनों में देखिए x minus four x minus four common आ गया है, तो यहाँ लिख लीजिए आप एक्स माइनस फोर, तो क्या बचा एक्स प्लस टू बराबर जीरो। ये देखिए ये जीरो है, ठीक है, तो इसका भी मान जीरो आएगा और इसका भी मान, यहाँ पे लिखिए आप x minus four equal to zero, इसलिए क्या हो जाएगा ये माइनस फोर जो है उस तरफ जाएगा तो क्या बचेगा सिर्फ चार आएगा, ठीक है, ये प्लस में आ जाएगा चार। अब देखिए एक्स प्लस टू बराबर जीरो, इसलिए एक्स बराबर क्या आएगा, ये उधर जाएगा तो माइनस टू, ठीक है, यानी ये इसके दो शून्य निकल चुका है, इसलिए क्या हो गया अल्फा कितना हो गया, अल्फा हो गया फोर और बीटा कितना हो गया, बीटा हो गया माइनस टू। अब हम इन दोनों के बीच का जो संबंध है उसकी जो है सत्यता की जांच करेंगे। लिखेंगे जांच, क्या लिखेंगे जांच। चलिए जांच करने के लिए आप करिए क्या, पहले पहले यहाँ पे जो है द्विघात जो है बहुपद लिखिए। यहाँ क्या है द्विघात बहुपद x square minus two x minus eight, ठीक है, तो इसमें ए कितना है, इसका गुणांक एक्स स्क्वायर का गुणांक एक है, और बी कितना है, बी है आपका माइनस टू, और सी कितना है, सी है माइनस एट। तो क्या कीजिए आप, यहाँ आपको करना क्या है, आप नीचे लिखिएगा, हम यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, यहाँ लिख देते हैं। अब आपको करना क्या है, अल्फा बीटा आपको मालूम है, तो अल्फा प्लस बीटा लिखिए, Alpha plus beta, alpha plus beta बराबर क्या होता है, आपको बताएं हम, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बाई ए, तो यहाँ पे लिखिए minus b by a. Alpha beta का मान डालिए, अल्फा कितना है फोर और बीटा है माइनस टू, यानी फोर माइनस टू प्लस में डालिए और यहाँ डालिए माइनस टू, और ये हो गया बी। यहाँ देखिए बी जो है पहले माइनस में है तो कोष्ट में आ जाएगा, यहाँ लिखिए पहले माइनस और यहाँ डालिए माइनस, बी का मान टू है ना, माइनस टू, तो यहाँ पे डालिए। अब ए का मान क्या है, ए का मान वन है तो वन डालिए, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, ये जो है ये प्लस गुने माइनस तो माइनस हो जाएगा, यानी फोर माइनस टू और बराबर ये माइनस गुने माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस टू बाई वन, तो चार में से दो गया तो क्या आ जाएगा दो, और ये जो है ये दो रहेगा, दो बटा वन तो दो ही लिख सकते हैं, तो ये दोनों बराबर हो गए, ये सत्य है, ये तो सत्य है। अब अगेन दूसरा जांच लिखिए, alpha into beta, alpha into beta बराबर क्या होता है C by A, C by A, ठीक है। तो अल्फा का मान यहाँ डालिए, अल्फा कितना है फोर और बीटा है माइनस टू, और सी का मान कितना है, सी का मान माइनस एट और ए का मान वन है, तो यहाँ डालिए एट बाई वन, ठीक है। तो ये माइनस है, सॉरी यहाँ देखिए माइनस, तो यहाँ माइनस लगाइए।
अब क्या हो जाएगा, गुना कीजिएगा चार दूना आठ, तो माइनस चिन्ह है तो माइनस आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे माइनस एट, और ये जो है वन से भाग होगा माइनस एट में तो वन एट ही रहेगा, यही रहेगा माइनस एट, यानी दोनों जो है बराबर है, तो सत्य, ये भी प्रूव्ड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे प्रूव्ड लिख दीजिए, P R O V E D, ये सत्यापित हो गया है, ठीक है। इसके जो है दोनों के बीच यानी शून्यकों और गुणांकों के बीच का संबंध जो है सत्यापित हो रहा है, यह प्रश्न बिल्कुल सही है। इस तरह से सारे प्रश्न का हल करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न क्या है जरा देखिए। अगला प्रश्न है four S square minus four S plus one. तो इसका हमें पहले जो है शून्यक मालूम करना है। शून्यक मालूम करना है, कैसे मालूम करें, तो इसे हम बनाते हैं। क्या है दो नंबर प्रश्न, दो नंबर है four S square minus four S और प्लस वन, ठीक है। तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, लिखिए four S square minus four S plus one equal to zero. अब क्या करना है आपको, प्रथम पद और अंतिम पद का गुना करना है। तो दोनों का गुना कीजिएगा, एक है तो उतना ही रहेगा, ये कितना आएगा फोर एस स्क्वायर आएगा, दोनों का गुना, इसका और इसका फोर एस स्क्वायर आएगा ना। तो इसको हमें इस तरह से तोड़ना है कि जोड़े या घटाए तो बीच वाला पद आए, गुना करें तो यही रहे। तो इसको हम तोड़ देते हैं माइनस टू एस और माइनस टू एस, देखिए दोनों को जोड़िएगा, minus two S minus two S minus four S आ जाएगा, और दोनों का गुना जब कीजिएगा गुना तो माइनस गुना माइनस प्लस हो जाएगा, और दो दूना चार और एस गुने एस एस स्क्वायर इससे मिल जाएगा। चलिए इस माइनस फोर एस को हटाइए, यहाँ लिखिए या four S square minus two S minus two S plus one plus one, ये वन है, sorry one equal to zero. या लिखिए या इसमें कॉमन देखिए, इसमें कॉमन क्या है, इसमें कॉमन है टू एस, क्या है टू एस कॉमन है, तो क्या बचा टू एस चला गया तो क्या बचा टू एस बच जाएगा यहाँ पे टू एस, और यहाँ टू एस चला गया तो माइनस वन, और इसमें देखिए माइनस वन कॉमन ले लीजिए ताकि इससे मिल जाए, सेम टू सेम देख रहे हैं ऐसा ही है, अगर कॉमन माइनस लेते हैं तो ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस, तो इससे मिल जाएगा। चलिए देखिए तो हो गया ये टू एस और ये हो गया माइनस वन बराबर जीरो। अब दोनों में देखिए माइनस जो है यहाँ पे देखिए दोनों में टू एस माइनस वन जो है दोनों में है, तो ये ले लीजिए पहले, या लिखिए या टू एस माइनस वन और into two S minus one बराबर जीरो। देखिए यहाँ पे लिखिए टू एस माइनस वन बराबर जीरो, इसलिए क्या हो जाएगा ये वन इधर जाएगा तो प्लस में चला जाएगा, ठीक है, और साथ में इसको भी ले जाना चाहते हैं आप तो ये बट्टा में चला जाएगा, यानी इसका एस का माना जाएगा वन बाई टू। आप ऐसे न लिख के ऐसा भी लिख सकते हैं या करके एक और लाइन बढ़ा दीजिए, या टू एस बराबर वन, क्योंकि ये जो है माइनस वन इधर गया, ठीक है, तो प्लस में चला गया, इसलिए एस बराबर वन बाई टू। अब देखिए इधर भी वही टू एस माइनस वन बराबर जीरो या टू एस बराबर वन, इसलिए एस बराबर वन बाई टू, यानी सेम है, अल्फा और बीटा सेम है। तो क्या आ गया अल्फा अल्फा बराबर वन बाई टू और बीटा बराबर वन बाई टू, यानी दोनों सेम है, दोनों जो शून्यक बराबर है। ये करेक्ट आंसर है। अब इसकी जांच करना है, क्या करना है, जांच, यहाँ पे जांच करना है, तो जांच लिखिए और समीकरण एक बार लिखिए। समीकरण क्या है, four S square minus four S plus one. तो यहाँ पे ए कितना है, ए आपका है फोर, बी आपका है माइनस फोर और सी है वन। ए फोर हो गया, बी हो गया माइनस फोर और सी हो गया वन, ठीक है। तो पहला क्या संबंध है, अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर माइनस बी बाई ए। चलिए अल्फा कितना है वन बाई टू, बीटा भी है वन बाई टू बराबर माइनस बी, बी जो है माइनस में सोता है तो पहले माइनस है तो माइनस यहाँ दीजिए कॉमन और माइनस लिखिए फोर बट्टा और ए जो है क्या है फोर, तो फोर लिखिए यहाँ पे। तो आगे बढ़िए, आगे यहाँ पे हम बना देते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए, यहाँ आगे क्या करना है, आपको भिन्न का जोड़ आता होगा, टू टू का एलसीएम टू ही आएगा, ठीक है, और ऊपर वन करके वन ऐसे जुड़ जाएगा, ठीक है, वन जोड़ वन ये दोनों, और यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस गुने माइनस प्लस यानी फोर बाई फोर, तो ये क्या हो जाएगा एक और एक दो, दो बटा दो, और ये हो जाएगा फोर बटा फोर, यानी कट जाएगा। देखिए दो से दो कट गया, दोनों एक हो गया, फोर से फोर कट गया, दोनों एक हो गया, यानी कि एक क्या हो गया, एक बराबर एक, दोनों तरफ जो है एक बराबर एक आ गया, तो ये प्रूव्ड हो गया। ये क्या हो गया, प्रूव्ड। अब आगे एक और प्रूव करना है हमको, क्या करना है, alpha into beta, alpha into beta बराबर सी बाई ए। चलिए इसकी जांच करते हैं। अल्फा इंटू बीटा यानी एक बटा दो गुने एक बटा दो बराबर सी कितना है, सी वन है, तो वन और बटा ए लिखना है, ए है फोर, तो वन बाई फोर हो गया, ये एक गुने एक तो एक ही रहेगा, और दो दूना चार, तो क्या हो गया, ये भी हो गया वन बाई फोर और ये भी हो गया, तो ये भी तो प्रूव्ड हो रहा है, ये भी प्रूव्ड हो गया, ठीक है, ये सत्यापित हो गया। आपका आंसर सही है, जो है अल्फा आपका है वन बाई टू और बीटा वन बाई टू, यानी यही दोनों। अगला प्रश्न है यहाँ पे देखिए three number, six x square minus three minus seven x, तो इसको हम नोट करते हैं, क्या है three number, six x square minus three minus seven x. तो इसको पहले हमें क्रम में करना होगा, ठीक है। इसको क्रम में कैसे करेंगे, तो इसको लिखेंगे सिक्स एक्स स्क्वायर और इसके बाद लिखेंगे माइनस सेवन एक्स और माइनस थ्री। चलिए अब क्या करते हैं, प्रथम पद और अंतिम पद का गुना करते हैं। जैसे सिक्स एक्स स्क्वायर गुने माइनस थ्री, तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, क्योंकि माइनस है प्लस है तो दोनों का गुना होगा माइनस होगा, और छः थ्री अठारह, अठारह और एक्स स्क्वायर, तो माइनस अठारह एक्स स्क्वायर को अब आपको दो भाग में तोड़ना है, दो भाग में यानी दो संख्या में बांटना है, जिसको गुना करें तो यही आए और जोड़े या घटाए तो ये बीच वाला पद माइनस सात एक्स आवे। तो देखिए ऐसा संख्या ढूंढना है जिसका अंतर सात हो, चूंकि घटाने पर ही आएगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो एक माइनस में रहेगा एक प्लस में, तो अंतर सात वाला कौन है, तो देखते हैं हम नौ और दो, नौ दूना अठारह और नौ दो का अंतर सात है, तो क्या करते हैं नौ को माइनस में रखते हैं।
और नौ के साथ एक्स लगा देंगे और प्लस में रखेंगे टू एक्स, ठीक है। देखिए दोनों का अंतर जो है सात है, वो भी माइनस में आएगा, ठीक है। और गुना कीजिएगा तो नौ दूना अठारह आएगा ही, और एक्स गुने एक्स, एक्स स्क्वायर आएगा ही, और माइनस है तो माइनस तो आएगा ही। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ लिखते हैं six x square minus nine x plus two x minus three. चलिए अब दोनों में कॉमन लीजिए, इसमें इसमें कॉमन क्या है, कॉमन दोनों में देख रहे हैं थ्री है और एक्स भी है, तो थ्री एक्स ले लीजिए। तो क्या बचा, यहाँ पे टू एक्स बचेगा, क्या बचेगा टू एक्स, और यहाँ पे मात्र थ्री बचेगा, वो भी माइनस में। और इसमें देखिए इसमें कुछ नहीं है तो एक ले लीजिए प्लस वन, तो क्या बचा इधर में, ठीक है। तो two x minus three, two x minus three, अब दोनों में एक समान आ गया टू एक्स माइनस थ्री, तो ये ले लीजिए टू एक्स माइनस थ्री, तो क्या बचा three x plus one, three x plus one. और इसमें एक चीज़ हम देना भूल गए हैं, देखिए इन सभी में आप जीरो दीजिए, जीरो, यहाँ शून्य निकाल रहे हैं ना, तो जीरो डाल दीजिए, यहाँ पे जीरो आप डाल दीजिए, ठीक है। तो अब देखिए टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो होगा, क्या होगा टू एक्स माइनस थ्री बराबर जीरो, या लिखिए या टू एक्स बराबर ये माइनस थ्री ना इधर चला जाएगा तो प्लस में चला जाएगा, इसलिए लिखिए एक्स बराबर तीन बट्टा दो। अब देखिए थ्री एक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो क्या करेंगे, लिखेंगे या थ्री एक्स, या लिख दीजिए या थ्री एक्स बराबर ये प्लस वन है इधर चला गया, ठीक है, माइनस माइनस वन, इसलिए लिखिए एक्स बराबर माइनस वन बाई थ्री। तो आपका यहाँ पे अल्फा हो गया, अल्फा थ्री बाई टू, और बीटा क्या हो गया, बीटा हो गया माइनस वन बाई थ्री, ठीक है। ये यदि आपको पहले मिले और ये बाद में, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आंसर सही माना जाएगा, ठीक है। तो ये आपका करेक्ट आंसर हुआ। अब इसकी जांच करना है, जांच क्या करना है, जांच जांच करेंगे तो यहाँ पे पहले हम द्विघात बहुपद लिखेंगे, लिखेंगे six x square minus seven x minus three. तो इसमें आपको ये जो है ए क्या है, ए है आपका सिक्स और बी है माइनस सेवन और सी है माइनस थ्री, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अल्फा प्लस बीटा यानी शून्यकों का योग निकालना है। अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बाई ए। तो अल्फा का मान डालिए, अल्फा का मान क्या होगा तीन बट्टा दो और बीटा का मान plus minus one by three बराबर क्या है, माइनस बी बाई ए। तो माइनस बी, तो यहाँ पे बी जो है माइनस में है, तो यहाँ पे कोष्ठ डालिए माइनस सेवन बट्टा ए सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए इसका जो है ये हो जाएगा थ्री बाई टू और प्लस गुने minus minus one by three बराबर माइनस गुने माइनस प्लस सात बट्टा छः। इसको आगे बढ़ाइए, इसको आगे बढ़ाइए, इसको लिखिए या, या लिखिए दो और तीन, देख रहे हैं दो और तीन का एलसीएम लीजिए तो आएगा सिक्स, क्या आएगा सिक्स।
और दो से जो भाग दीजिएगा दो तिया छः तो तीन आएगा, और तीन गुने तीन, इस तीन में गुना करना है तो तीन तिया नौ आएगा। यहाँ पे क्या आएगा, नौ, नौ आएगा, और इस तीन से भाग दीजिएगा तो तीन दूना छः, दो आएगा, और दो गुने ये वन से गुना होगा तो यहाँ पे माइनस जो है दो आ जाएगा, ठीक है, और बराबर सात बट्टा छः, या लिखिए नौ में से दो गया सात बट्टा छः बराबर सात बट्टा छः, ये प्रूव्ड हो गया। ये क्या हो गया, प्रूव्ड। आगे एक और प्रूव्ड करना है क्या, अल्फा इंटू बीटा, लिखिए अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी बाई ए बराबर सी बाई ए। तो अल्फा का मान डालिए, अल्फा का मान तीन बट्टा दो और गुने बीटा का मान माइनस वन बाई थ्री बराबर क्या है, सी। सी देखिए सी है माइनस थ्री और ए है सिक्स, तो यहाँ पे लिखिए माइनस थ्री बट्टा ए यानी सिक्स। तो तीन से तीन काटिए, तीन से तीन काटिए और इसमें भी काटिए, तीन एक तीन, तीन दूना छः, ठीक है। अब दोनों का मान लिख दीजिए, क्या है, माइनस एक बट्टा दो बच गया, चूँकि इसमें एक है, यहाँ कुछ नहीं तो एक है, गुना होगा तो दो ही आएगा, और बराबर ये हो गया, ये भी हो गया माइनस वन बट्टा टू, दोनों बराबर हो गया, ये भी प्रूव्ड हो गया, ठीक है। और इस तरह से दोनों सत्यापित हो गया है, ठीक है। अगला प्रश्न है four u square plus eight u, क्या है यहाँ पे फोर नंबर क्वेश्चन है, Four u square plus eight u. तो इसका हम जैसे बनाते थे वैसा नहीं बनेगा, क्योंकि इसमें दो ही पद है। तो क्या करते हैं, इसका शून्यक निकालने के लिए यहाँ लिखते हैं four u square plus eight u equal to zero, ठीक है। अब इसमें से कॉमन ले लीजिए, कॉमन दोनों में देखिए, दोनों में क्या है कॉमन, फोर you है, कॉमन ले लीजिए, या लिखिए या four u into four u जब इसमें से निकल जाएगा तो सिर्फ यू बचेगा, यू, और इसमें से फोर you यहाँ आ जाएगा तो सिर्फ टू बचेगा, two u plus two equal to zero. अब देखिए इसमें टू आ गया, ठीक है, ये दोनों गुना में है, जब ये दोनों गुना में है और बराबर जीरो है तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं four u equal to zero, इसलिए u equal to zero by four बराबर जीरो, यहाँ पे यू का मान जीरो आ गया है, ठीक है। दूसरा देखिए u plus two equal to zero या u equal to ये जो है प्लस टू इधर चला गया तो माइनस टू, ठीक है, तो इसलिए u का मान माइनस टू आया, ठीक है। तो हमारा अल्फा और बीटा निकल गया है, यहाँ पे अल्फा कितना आया जीरो और बीटा कितना आया, बीटा यहाँ लिख देते हैं माइनस टू। अगर ये पहले आ जाए और ये बाद में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपका आंसर है। अब हमको इनके शून्यक और इनके गुणांकों के बीच की सततता की जांच करना है। तो यहाँ पे हम लिखते हैं जांच, क्या लिखते हैं, जांच, जांच लिखते हैं। और जांच में क्या है, पहले ये जो है बहुपद लिखते हैं, क्या है four u square plus eight u, ठीक है। तो ये लिखे, और इसमें जो है यहाँ पे जो है सी नहीं है, ठीक है, तो सी को हम जीरो लिखेंगे। यहाँ देखिए क्या लिखेंगे, इसमें जो है ए जो है, ए क्या है आपका फोर है, बी कितना है, बी आपका एट है, ठीक है, और सी कितना है, नहीं है तो जीरो है, नहीं है तो जीरो है, ठीक है। चलिए अब हम जांच करें। तो पहले लिखेंगे alpha plus beta, alpha plus beta बराबर क्या होता है, minus B by A. Alpha plus beta बराबर माइनस बी बाई ए। तो अल्फा कितना है, अल्फा जीरो और बीटा माइनस टू, दोनों को जोड़िए तो क्या आना चाहिए, माइनस बी बाई ए। तो बी जो है एट है तो minus eight by A, A का मान फोर, ठीक है। तो जीरो में जब माइनस टू जोड़ेंगे तो क्या आएगा, माइनस टू आएगा, या लिखेंगे माइनस टू इक्वल टू चार से काट दीजिए, चार दूना आठ, यानी माइनस टू। ये प्रूव्ड हो गया, ये क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया, ठीक है। अब हमको प्रूव करना है अल्फा इंटू बीटा। क्या प्रूव करना है, alpha into beta, alpha into beta बराबर क्या होता है, सी बाई ए। तो अल्फा कितना है, अल्फा जीरो है और गुने बीटा माइनस टू, और सी कितना है, सी देख लीजिए जीरो है, सी जीरो है और बट्टा ए, ए जो है फोर है ना, फोर लिखिए। तो जीरो में माइनस दो से गुना कीजिएगा तो क्या आएगा, जीरो आएगा, या लिखिए या जीरो इक्वल टू, और जीरो में जब फोर से भाग दीजिएगा तो ये भी जीरो हो जाएगा, तो ये भी प्रूव्ड हो गया, ठीक है, ये भी प्रूव्ड हो गया अर्थात सत्यापित हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है देखिए क्या है, T square minus fifteen, T square minus fifteen. तो इसको हम बनाते हैं, पहले शून्य निकालते हैं, और सवाल नंबर क्या है, फाइव, सवाल नंबर फाइव है, और क्या है, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो इसका शून्य कैसे निकालेंगे, क्योंकि इसमें जो है बी नहीं है, ठीक है, सी है, क्या है, टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन बराबर जीरो ऐसे लिखेंगे, और ये माइनस फिफ्टीन जो है इधर चला जाएगा, या लिखेंगे या टी स्क्वायर इक्वल टू, ये माइनस में ना है, इधर चला जाएगा प्लस में, प्लस फिफ्टीन। तो आप जानते हैं स्क्वायर यदि रूट में जाए तो प्लस माइनस साथ में जाता है, या लिखेंगे या t equal to plus minus root under fifteen, ठीक है। तो यहाँ पे शून्यक आ गया है, तो t का पहला मान आएगा एक प्लस में जो है रूट फिफ्टीन और एक माइनस में, आप बराबर लिख सकते हैं जो है इसको प्लस फिफ्टीन रूट अंडर और दूसरा माइनस रूट अंडर फिफ्टीन, यानी अल्फा आ गया आपका रूट अंडर फिफ्टीन और बीटा क्या आ गया, बीटा आपका आ गया माइनस रूट अंडर फिफ्टीन, ठीक है। तो ये आपका आंसर निकल गया है, ठीक है, ये दोनों आंसर है। अब इसकी जांच करना है, इसकी क्या करना है, जांच, जांच करना है, ठीक है। तो जांच में हम पहले ये लिखेंगे टी स्क्वायर माइनस फिफ्टीन, तो इसमें हम देख रहे हैं सी है लेकिन बी नहीं है, तो जब बी न है तो उसका मान जीरो लिखेंगे। यहाँ देखिए, यहाँ ए कितना है, इसका गुणांक एक है तो एक लिखिए। बी कितना है, बी है ही नहीं, क्योंकि टी वाला जो पद है, टी स्क्वायर के बाद जो टी वाला आता वो होता है उसका गुणांक बी आता, तो वो है ही नहीं, तो बी का मान जीरो।
और है वो कैसे है आपको हम बताते हैं, है इसमें कैसे है। देखिए यहाँ पे अगर ऐसे लिख दे कोई भी संख्या यानी जीरो के साथ अगर ऐसे लिखते हैं टी गुना में, तो देखिए ये है ना, यानी जीरो के साथ गुना में है, तो इसलिए बी का मान जीरो। ये आप मत लिखिएगा, ये समझाएं। आगे देखिए सी, सी का मान कितना है, सी का मान माइनस फिफ्टीन, ठीक है। तो पहले अल्फा प्लस बीटा यानी शून्यकों का योग, अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, minus B by A, minus B by A. तो अल्फा का मान डालिए यहाँ, अल्फा का मान हो गया रूट अंडर फिफ्टीन, और बीटा का मान जोड़ना है, जोड़ यहाँ माइनस डालिए रूट अंडर फिफ्टीन, क्योंकि बीटा माइनस में है, और बराबर लिखिए minus B by A, minus B तो जीरो है, तो जीरो बटा ए यानी वन। तो देखिए रूट जो है प्लस में है फिफ्टीन, ठीक है, और ये माइनस में है, तो दोनों को जब जोड़िएगा तो ये जोड़िएगा क्या, ये माइनस में है तो घट जाएगा, ये मान जीरो आ जाएगा, क्या आ जाएगा, या लिखिए या जीरो बराबर, ये भी जब जीरो में वन से भाग होगा तो जीरो आएगा, तो ये तो प्रूव्ड हो गया, ये क्या हो गया, प्रूव्ड हो गया। अगला दूसरा देखते हैं, दूसरा दूसरा क्या है, अल्फा इंटू बीटा बराबर सी बाई ए। चलिए अल्फा इंटू बीटा यानी कि क्या आएगा, रूट फिफ्टीन और गुने माइनस रूट फिफ्टीन रूट, ठीक है, और बराबर सी, सी का मान क्या है, सी का मान है माइनस फिफ्टीन बटा और ए, ए का मान वन, ठीक है। तो इस दोनों का गुना कीजिएगा तो माइनस तो आएगा ही, माइनस आएगा, और चूंकि दोनों रूट बराबर है, गुना हो रहा है, तो रूट भाग जाएगा, सीधा आ जाएगा फिफ्टीन, और ये भी आ जाएगा माइनस फिफ्टीन, यानी दोनों बराबर हो गया, प्रूव्ड, ये भी प्रूव्ड हो गया है, ठीक है, यानी सत्यापित हो गया ये भी। अगला प्रश्न है three x square minus x minus four, तो इसका हम कैसे निकालेंगे, इसका निकालेंगे बहुपद के गुणनखंड करके, ठीक है। शून्यक तीन पद है इसमें, तो यहाँ पे हम लिखेंगे पहले six number question. Six number question क्या है, three x square minus x minus four. चलिए आपको पहले प्रथम पद और अंतिम पद का गुणा करना है इसको गुणनखंड करने के लिए, यानी कि चार तिया बारह और माइनस है तो माइनस आपका बारह एक्स स्क्वायर आ रहा है। चलिए इसको तोड़िए, इसको ऐसे में तोड़िए कि आपका अंतर एक्स हो, ठीक है, और गुना करके वही आए। तो हम क्या ले लेते हैं, चार और तीन, चार और तीन, और देखिए यहाँ पे माइनस एक्स है तो इसको माइनस में रखते हैं, इसको प्लस में, और दोनों के साथ एक्स लगा देते हैं, एक्स दोनों के साथ एक्स लगा दिए, और चार एक्स में से जब तीन एक्स जाएगा तो माइनस में बचेगा ही एक्स, चूँकि ये माइनस में है, और दोनों का गुना कीजिएगा तो माइनस आएगा ही, चार तिया बारह और एक्स गुने एक्स, एक्स स्क्वायर आ जाएगा। चलिए यहाँ पे लिखिए Three x square minus x minus four बराबर जीरो, या three x square minus four x plus three x minus four equal to zero. Common ले लीजिए, कॉमन दोनों में कॉमन क्या है, इसमें और इस दोनों में, ठीक है। कॉमन क्या है, तो इसमें हम देख रहे हैं सिर्फ x common है, क्या है, या लिखिए या x into three x और माइनस फोर, और इसमें क्या है कॉमन, इसमें कुछ नहीं है तो प्लस वन ले लीजिए, प्लस वन, तो क्या बचा थ्री एक्स माइनस फोर बराबर जीरो। दोनों में देख लीजिए उभयनिष्ठ three x minus four, three x minus four ले लीजिए, थ्री एक्स माइनस फोर, तो क्या बच गया x plus one, x plus one बराबर जीरो। अब देखिए थ्री एक्स माइनस फोर बराबर जीरो होगा, थ्री एक्स माइनस फोर बराबर जीरो, या थ्री एक्स बराबर ये माइनस फोर है ना, इधर चला जाएगा प्लस में फोर, ठीक है, इसलिए x बराबर हो जाएगा फोर बाई, ये गुना में इधर चला गया भाग में, फोर बाई थ्री। अब देखिए x प्लस वन बराबर जीरो, इसलिए x क्या हो जाएगा, उधर चला जाएगा माइनस वन, यानी आ गया है आपका अल्फा कितना आया, आपका अल्फा आया फोर बाई थ्री और बीटा कितना आया माइनस वन, यानी दोनों शून्य निकल गया, यही है आंसर। चलिए इसकी जांच करना है कि ये वास्तव में है या नहीं। तो यहाँ पे आप जांच लिखिए, जांच, और पहले बहुपद लिखिए, क्या है three x square minus x, sorry minus x और माइनस फोर, ये माइनस एक्स है, ठीक है। तो इसमें ए कितना है, ए है तीन, बी कितना है, इसका गुणांक जो है माइनस एक्स, इसका गुणांक वन है, माइनस वन, तो यहाँ पे माइनस वन लिखिए, और सी कितना है माइनस फोर। तो पहले क्या करना है हमको, अल्फा प्लस बीटा निकालना है। अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बाई ए। तो अल्फा कितना है, अल्फा है फोर बाई थ्री, और इसमें जोड़ना है हमको बीटा, यानी कि प्लस माइनस वन बराबर माइनस बी बाई ए, यानी ये तो माइनस में खुद है तो कोष्ठ डालिए माइनस वन बट्टा ए का मान थ्री डालना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़िए, आगे लिखिए या four by three, four by three और प्लस, सॉरी प्लस नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे देखिए ये प्लस है ये माइनस है, ठीक है, ये प्लस है ये माइनस है, गुना होगा तो माइनस होगा, यहाँ पे माइनस दीजिए, सॉरी माइनस, माइनस वन, ठीक है, और बराबर ये देखिए माइनस गुने माइनस प्लस, सीधा वन डालिए, प्लस नहीं देने की आवश्यकता है, वन बटा थ्री। इसको भिन्न का जो है घटाव कीजिए, तीन और इसके लिए कुछ नहीं तो एक, या लिखिए या तीन आ गया यहाँ पे, और यहाँ पे चार और माइनस एक से भाग दीजिएगा तीन मरतबे, और तीन गुने एक तो माइनस तीन, ठीक है। या लिखिए या इसको पहले इधर लिख लीजिए।
या चार में से तीन गया वन बचा, वन बाई थ्री बराबर वन बाई थ्री। तो ये जो है प्रूव्ड हो गया है, ये शून्यकों और गुणांकों के बीच के जो है संबंध सत्यता की जांच हो गया है, प्रूव्ड हो गया। अगेन दूसरा देखिए, दूसरा अगेन अगेन क्या है, अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी बाई ए। तो अल्फा कितना है, अल्फा फोर बाई थ्री और बीटा माइनस वन, ठीक है। और यहाँ हमको लिखना है सी बाई ए, तो सी कितना है माइनस फोर और ए है थ्री, तो इसका गुना कीजिएगा ना तो सिर्फ माइनस हो जाएगा, या लिखिए या माइनस फोर बट्टा थ्री बराबर माइनस फोर बट्टा थ्री, ये भी प्रूव्ड हो गया। क्या हो गया, प्रूव्ड, यानी ये जो है सत्य है, यानी इसके गुणांकों और शून्यकों के बीच की जो संबंध है वो सत्य है, ठीक है, इस सवाल का। अगला प्रश्न है, एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों के योग तथा गुणनफल क्रमशः दी गई संख्याएं हैं। ये जो आप प्रश्न देख रहे हैं वन बाई फोर और माइनस वन, ये जो है शून्यकों का योग है अर्थात अल्फा प्लस बीटा, और ये माइनस वन है शून्यकों का गुणनफल अर्थात अल्फा इंटू बीटा। तो हमको द्विघात बहुपद ज्ञात करना है। चलिए आपको हम एक बार समझाते हैं। चलिए मान लीजिए हमको द्विघात बहुपद ज्ञात करना है, हमें सिर्फ शून्यकों का योग और शून्यकों का गुणनफल मालूम है। तो द्विघात बहुपद होता क्या है, A x square plus B x plus C, ठीक है। मान लीजिए इसमें हमको ए बी और सी का मान यदि मालूम हो जाए तो आराम से हम द्विघात बहुपद ज्ञात कर सकते हैं। तो ए बी और सी का मान कैसे मालूम होगा, देखिए आपको मालूम होगा अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, माइनस बी बाई ए, और अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है, सी बाई ए। तो इस फॉर्मूला से यहाँ पे शून्यकों का योग और शून्यकों के गुणनफल के मान से ए बी सी का मान मालूम हो जाएगा और फिर हम बहुपद ज्ञात कर लेंगे, द्विघात बहुपद, ठीक है। चलिए देखिए यहाँ पहला प्रश्न है, ये पहला प्रश्न जो है वन बाई फोर और माइनस वन, ये है शून्यकों का योग और ये है शून्यकों का गुणनफल। तो हम लिखते हैं यहाँ पे दो का पहला प्रश्न है वन बाई फोर और माइनस वन, ठीक है। चलिए हमको शून्यकों का योग मालूम है, क्या है, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या है, अल्फा प्लस बीटा बराबर वन बाई फोर, ठीक है। तो इसका बराबर होता क्या है, माइनस बी बाई ए, ठीक है। अब देखिए आगे क्या है, alpha into beta, alpha into beta, तो अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या है, माइनस वन, और इसके बराबर में होता है सी बाई ए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे जो माइनस वन है, ये माइनस वन है ना, आप इसको इस रूप में भी लिख सकते हैं जैसा आपको ज़रूरत हो। जैसे आपको माइनस वन है ना, यहाँ पे माइनस वन है, तो हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं, माइनस थ्री बाई थ्री Minus four by four, minus two by two, ये सारे जो है माइनस वन ही है, ये सब जो है माइनस वन है। जैसा मर्जी हो वैसा लिख सकते हैं माइनस वन को। तो हमको ज़रूरत क्या है, यहाँ पे ए का मान चार आ रहा है, लेकिन यहाँ पे एक आएगा, एक जो कि बराबर नहीं है, तो हमको इसके बराबर कर देना है, यानी चार के बराबर ए। जब ए जब चार होगा तो स्वाभाविक के ऊपर भी माइनस चार हो जाएगा, यानी ये इस रूप में हो जाएगा। या लिख दीजिए या अल्फा इंटू बीटा बराबर माइनस फोर बाई फोर बराबर सी बाई ए। चलिए ये दोनों सेम है, कोई अंतर नहीं है, जितना ये है जितना ये है। तो अब यहाँ पे देखिए हमको ए बी और सी का मान जो है मालूम हो गया है। ए कितना है, ए देखिए दोनों स्थिति में फोर है, ए फोर है। बी कितना है, बी आपका यहाँ से आएगा, ये वन है बी, यानी इसमें माइनस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस वन, ठीक है, बी का मान माइनस वन। और सी, सी कितना है, तो सी है माइनस फोर, सी बराबर माइनस फोर, ठीक है। चलिए अब हमको द्विघात बहुपद मालूम करना है, लिखेंगे द्विघात बहुपद क्या है, A x square plus B x plus C. तो ए का मान डाल दीजिए, ए कितना है, ए फोर है यानी फोर एक्स स्क्वायर, और बी कितना है माइनस वन, तो सीधा हो जाएगा माइनस एक्स, चूँकि बी का मान माइनस वन आ गया, ठीक है। और सी का मान माइनस फोर है तो माइनस फोर यहाँ डाल दीजिए, और यही आपका करेक्ट आंसर है, ठीक है। इस तरह से आप सारे मान जो है आसानी से मालूम कर सकते हैं। दूसरा देखिए, दूसरा क्या है, दूसरा है रूट टू, यानी शून्यकों का योग है रूट टू और शून्यकों का गुणनफल है वन बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा लिखते हैं हम। दूसरा क्या है, अल्फा प्लस बीटा। पहले सवाल लिख देते हैं, क्या है, शून्यकों का योग है रूट टू और शून्यकों का गुणनफल है वन बाई थ्री। तो अल्फा प्लस बीटा क्या है, रूट टू, तो बराबर आप जानते हैं क्या होता है, बराबर आप जानते हैं माइनस बी बाई ए होता है, ठीक है। और अल्फा इंटू बीटा क्या होता है, सी बाई ए, ठीक है। आप पहले मान लिख लीजिए या सी बाई ए भी लिख सकते हैं पहले, बाद में मान बराबर सी बाई ए। ये देखिए ये बट्टा में है तो ये मिल रहा है, सी बराबर वन हो जाएगा, ए बराबर तीन हो जाएगा, लेकिन ये जो है ऐसा नहीं है। तो यहाँ पे अगर वन हम डालते हैं बट्टा वन, चूँकि वन रहेगा ही, रहता ही है, तो ए का मान वन आ रहा है जो कि नहीं है, चूँकि ए का मान थ्री है तो थ्री के बराबर दोनों को करना होगा। तो इसको आगे बढ़ाते हैं, या लिखिए या, और सेम वही जो प्रोसेस फर्स्ट क्वेश्चन में जो प्रोसेस किए है वही कर देते हैं, यानी यहाँ पे तीन रखेंगे तो ऊपर तीन भी जाएगा, ऊपर भी तीन जो है गुना में चला जाएगा। जैसे या लिखेंगे या अल्फा प्लस बीटा बराबर थ्री रूट टू बट्टा थ्री बराबर minus B by A, minus B by A, ठीक है। अब देखिए ए का मान जो है थ्री, ए का मान थ्री आ रहा है, अब बी का मान मालूम हो ही गया और सी का मान भी मालूम हो गया। तो यहाँ पे ए कितना आ गया, ए आपका आ गया थ्री, बी का मान क्या आ गया, बी का मान माइनस थ्री रूट टू, चूँकि यहाँ पे माइनस है, इसमें माइनस है नहीं तो ये माइनस में हो जाएगा, ठीक है। और सी का मान, सी का मान आपका वन है। तो द्विघात बहुपद क्या हो गया, लिखेंगे द्विघात बहुपद बराबर क्या हो जाएगा, A x square plus B x plus C. तो बराबर ए का मान डालिए, ए का मान हो गया आपका थ्री, तो थ्री एक्स स्क्वायर और बी जो है माइनस में है तो माइनस डालिए, minus three root two x और सी आपका वन है तो प्लस वन, यही आपका द्विघात बहुपद है, ठीक है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है यानी शून्यकों का योग है जीरो और शून्यकों का गुणनफल है रूट पाँच। चलिए इसे हम बनाते हैं। थ्री नंबर क्वेश्चन है, शून्यकों का योग जो है जीरो है और शून्यकों का जो है गुणनफल है रूट पाँच। चलिए तो यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा क्या है, जीरो बराबर माइनस बी बाई ए, ठीक है। और alpha into beta, alpha into beta बराबर क्या है, रूट पाँच बराबर सी बाई ए, ठीक है। तो ये तो सही है क्योंकि यहाँ पे जीरो के नीचे आप वन डाल सकते हैं, ठीक है, और फाइव के नीचे रूट फाइव के नीचे भी वन डाल सकते हैं। तो ये हो गया सेम टू सेम, यानी बी का मान जो है जीरो आएगा और सी का मान रूट पाँच और ए का मान वन वन, देख रहे हैं, ठीक है, ये वन है। तो यहाँ पे क्या लिख सकते हैं आप, ऐसे भी लिख सकते हैं, हेयर ए इक्वल टू कितना है one, B equal to zero और सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, सी इक्वल टू रूट पाँच। तो द्विघात बहुपद क्या होता है, लिखेंगे द्विघात बहुपद बराबर क्या होगा, A x square plus B x plus C. तो इसमें मान डाल दीजिए, यानी ए के जगह आपको वन डालना है, वन गुने एक्स स्क्वायर, ऐसे भी आप मान डाल के निकाल सकते हैं, प्लस प्लस जीरो गुने एक्स और प्लस सी का मान रूट पाँच डालिए, ठीक है। तो यहाँ पे वन से जो गुना कीजिएगा एक्स स्क्वायर में तो क्या आएगा, सीधा एक्स स्क्वायर, और जीरो से गुना कीजिएगा तो उसका कोई वैल्यू नहीं, चूँकि जीरो हो जाएगा तो उसको डालिए ही नहीं, ये जीरो हो गया, और प्लस सीधा ये रह जाएगा रूट पाँच, और यही आपका द्विघात बहुपद है, ठीक है, यानी कि बीच वाला पद जो है वो जीरो है, ठीक है। आगे देखिए four number question, four number question क्या है, वन वन दोनों है, यानी शून्यकों का गुणनफल भी वन है, शून्यकों का योग भी वन है। तो यहाँ हम लिखते हैं, सवाल क्या है, दोनों वन है, योग भी और गुणनफल भी, यानी कि अल्फा प्लस बीटा बराबर वन, ठीक है। तो बराबर क्या होगा, माइनस बी बाई ए, और alpha into beta, alpha into beta क्या है, बराबर वन, यानी कि सी बाई ए। इसके नीचे कुछ भी नहीं है तो आप वन डाल सकते हैं, इसके नीचे कुछ नहीं तो वन डाल सकते हैं, ताकि इससे मिल जाएगा, आपको समझ में आएगा। तो यहाँ पे यहाँ लिखिए here A equal to A कितना हो गया आपका, वन हो गया, बी कितना हो गया, माइनस वन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस है तो माइनस वन, और सी इक्वल टू सी कितना हो गया आपका, सी भी वन है। तो फिर द्विघात बहुपद क्या है, लिखेंगे द्विघात बहुपद बराबर क्या होता है, A x square plus B x plus C. तो यहाँ पे लिखिए ए का मान जो आप वन डालिएगा तो एक्स स्क्वायर रह जाएगा ना, रह जाता है वही एक्स स्क्वायर, और बी का मान जब माइनस वन डालिएगा तो ये माइनस एक्स हो जाएगा, माइनस एक्स, और सी का मान वन डालिएगा तो वन हो जाएगा, ठीक है। और यही आपका द्विघात बहुपद है, यानी x square minus x plus one. अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न क्या है, शून्यकों का योग है माइनस वन बाई फोर और शून्यकों का गुणनफल है वन बाई फोर, ठीक है। तो हम इसको बनाते हैं। Five number question, five number question क्या है, शून्यकों का योग है माइनस वन बाई फोर और शून्यकों का गुणनफल है वन बाई फोर। तो शून्यकों का योग क्या होता है, alpha plus beta, alpha plus beta बराबर है माइनस वन बाई फोर, ठीक है। तो बराबर माइनस बी बाई ए, ठीक है। और अल्फा इंटू बीटा यानी शून्यकों का गुणनफल बराबर क्या है, वन बाई फोर, तो बराबर होता है सी बाई ए। देखिए यहाँ पे आप यहाँ पे हेयर लिख सकते हैं, हेयर ए इक्वल टू कितना हो गया, ए आपका देखिए फोर फोर बराबर है फोर, बी देखिए बी जो है माइनस बी बराबर माइनस वन, तो ये माइनस माइनस कट जाएगा, सीधा वन आ जाएगा, बी बराबर वन, और सी बराबर सी कितना है वन, सी भी वन है, ठीक है। तो आप द्विघात बहुपद लिखिए, द्विघात बहुपद बराबर क्या होता है, A x square plus B x plus C, तो बराबर ए एक्स स्क्वायर यानी ए की जगह फोर डालना है, फोर एक्स स्क्वायर और बी की जगह प्लस वन है तो सिर्फ एक्स डाल दीजिए वन, और सी की जगह वन प्लस वन, यही आपका द्विघात बहुपद है, करेक्ट आंसर है। अगला देखिए लास्ट नंबर क्वेश्चन है इस प्रश्नावली 2.2 का, कितना है सिक्स नंबर क्वेश्चन, शून्यकों का योग है फोर और शून्यकों का गुणनफल है वन, ठीक है। तो यहाँ पे हम अल्फा प्लस बीटा लिखते हैं, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, आप तो जानते हैं माइनस बी बाई ए होता है, तो यहाँ पे ऐसे भी लिख सकते हैं आप माइनस बी बाई ए, ऐसे भी लिख के लिख सकते हैं आप, मान डाल दीजिए यहाँ पे क्या है फोर है, ठीक है। और alpha into beta, alpha into beta बराबर रहता है सी बाई ए और बराबर में डाल दीजिए वन।
तो ये जो है फोर है, इसके नीचे आप वन डाल सकते हैं, बट्टा वन, और इसके नीचे भी वन बट्टा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए हेयर ए कितना आ गया आपका, ए आपका आ गया है, ए जो है देखिए दोनों तरफ वन है, ये भी वन है और ये भी वन है, तो ए का मान वन, बी का मान, बी का मान आपका माइनस फोर हो जाएगा, और सी का मान, सी का मान आपका वन है, ठीक है। ये बराबर देखिए ये मिला, ये सी का मान ये है। चलिए अब द्विघात बहुपद लिखिए, द्विघात बहुपद बराबर क्या होता है, A x square plus B x plus C. तो ए का मान डालिए वन, तो एक्स स्क्वायर रह जाएगा, और बी का मान माइनस फोर तो हो जाएगा माइनस फोर एक्स, और सी का मान आपको वन डालना है तो प्लस वन, और यही आपका करेक्ट आंसर है। इस तरह से ये प्रश्नावली खत्म होता है। यदि video पसंद आया हो तो video को लाइक जरूर कीजिए।